नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका बोलता बिजनोर में नगर के चानपुर रोड इस्थित फारुकुल हसन मेमोरियल पब्लिक क्लिनिक का फ्रीटा काट कर जिले की जानी मानी पूर सदर विधायक कुवरानी रूची वीरा की द्वारा किया गया जैसे कि नगरवासियों को गया थे कि स्वरगे डाक्टर फारुकुल हसन का परिवार पिछले कई दशकों से डाक्टर इनामपुरे वालों के नाम से नगरवासियों की सेवा करता चला आ रहा है स्वरगेट डाक्टर फारुकल हसन के स्वरगवास के बाद अब उनकी बेटी एरम नूर दोरा इस अस्पताल को संचालित किया जाएगा जर्ग अब उनकी बता है झाल झाल करें से छलता था समसी इसी को रेनोवेट करके इंची बेती इसके अम्हों के रही स्टार्ट किया है, यह रही रेपन किया है, नहीं हो बारत पार के रहा करती हूं, तरह की इसे चले, और अपने अमक्ना हुंका नाम घचिम, जो प्रक्षा का नाम घशन करें, और इलाखे के इसे फाइदा पहुँचे जो भी दिमार आते हैं, जो भी परिशांस आल आते हैं, इंको आपनों अच्छी से उन्टा ट्रीच्मेंट करें, इसे लाइस हैं, वर लोगों को पहुचें, और ऐसी मुझे यकीन है, उमीद है, और ये बहुत मुदालगा आपको भी और मुदासर इसे उन्टा टाने के जादर बागा आते हैं, रहमत कॉलोनी के में ओन रोड चांदपुर की चुंगी पर, ये हॉस्पिटल हमारा है, इसका नाम है फारुक अल हसल मेमोरियल पबलिक क्लीनिक, ये हमारे जो अमरूम है, लेट फारुक, उनकी याद में हमने ये रियोपन कि है, यहां पर गाइनी के मरीज हैं, औरतों से सम्बदी जितनी भी परिशानिया हैं, बांचपन का इलाज है, लिकोरिया का इलाज है, ये सब किया जाएगा, उसके साथ साथ यहां पर जनरल फिजिशियन के भी सुविदा है, मतलब जनरल में खासी जुगाम, नजला, या औ फालिस सहाब फारुक उलहसन इनामपरे वाले फालिस है और बहुत सालों से हमारा यहां पर पबलिक को सेवा देते आए हैं जितने भी गरीब लोग हैं उनके लिए हमारे फादर का एक खास वो था कि उनको जितनी पर अपनी तरफ से कोशिश हो सकती है हर तरह की फैसलिटिस देने की कोशिश करते रहे हैं और हमारे दादा जो इनामपरे वाले हैं वो भी गरीबों के लिए खित्मते खलक का एक उनका जो में मकसद था उसको उन्होंने हमेशा कयम रखा और आज हमारे वाली साहब हमारे साथ नहीं है लेकिन उनी की याद में हमने मैं उनकी बेटी किनमनों ने ये कोशिश करी है और हमारे परिवार वालों ने हमारे भाईयों ने कि उन्हीं को आगे बढ़ाया जाए उन्होंने जो कोशिश एक रखी थी कि इस समाज की सेवा करी जाए बिजनार वालों की सेवा करी जाए इसी सेवा को मदे नज़र रखते हुए हमने यहा किसे खिदमाते खल्क हम करने की खोशिश करेंगे कि गरीबों को जादा जादा इलाज दिया जाए